हेलो व्यूअर्स, भारत ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जीतकर और एक icc टूर्नामेंट की फाइनल में पहुंच गया। यानी भारत icc का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जो ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध खेला जाएगा जून के महीने में केनिंगटन ओवल इंग्लैंड में, तो वो मैच तो होगा, लेकिन कल से भारत ने और एक मिशन का शुरू करने जा रहा है जो दो हज़ार तेईस साल में इंडिया में पचास ओवर की वर्ल्ड कप होगा, उसका मिशन कल भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही शुरू करने जा रहा है। तो इस मिशन का पहला मैच में कल रोहित कैप्टनसी नहीं करेगा, पर्सनल रीज़न की बजाय वो इस मैच में नहीं कैप्टनसी करेगा, दूसरी मैच से फिर उन्होंने कैप्टनसी करेगा। तो कल भारत हार्दिक की नेतृत्व में जो वनडे सीरीज में वनडे टीम का जो वाइस कैप्टन है उन्होंने कल इंडिया को लीड करेगा। तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हार्दिक ने बताया जो पचास ओवर की जो वर्ल्ड कप शुरू होगा तो उसमें कोई नया कुछ करने का कोई चेष्टा नहीं करेगा इंडिया टीम, सिर्फ इंडिया को ब्रेव यानी कॉन्फिडेंट होना चाहिए, साहसी होना चाहिए। तो कल जो एक नया ब्रिगेड आप आ, कह सकते हैं, एक यंग ब्रिगेड दो एक प्लेयर को छोड़ के, आ, तो देखना पड़ेगा क्या वो करते हैं। एक शायद एक नमूना देखा जाएगा जो वर्ल्ड कप में होगा। कल शायद जो प्रेडिक्टेड टीम होने जा रहा है तो शायद ऐसा होगा shubhmangill और ishankishan. ishankishan ने इससे पहले दो सौ रन बनाए थे, फिर वो तो उसको इस मौका देना चाहिए। तो अगर वो अच्छा करे तो बाकी दो मैच में भी वो shubhmangill के साथ ओपन करेंगे। तो shubhmangill और ishankishan ओपनिंग में आएगा, फिर आएगा kingkohli जो हाल ही में सेंचुरी लगाया है रेड बॉल cricket में, और इससे पहले तो उन्होंने वाइट बॉल cricket में सेंचुरी लगाई था। तो kingkohli आएगा फर्स्ट डाउन में, सेकेंड डाउन में आएगा सूर्या कुमार, फिर आएगा लोकेश राहुल, उसके बाद आएगा कैप्टन हार्दिक पांड्या जो ऑलराउंडर रूप में खेलेगा, फिर एक ऑलराउंडर आएगा ravinderjadeja जादेजा जिन्होंने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी ने ट्रॉफी में मैन ऑफ the series हुआ बैटिंग और बॉलिंग ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करके।
तो ravinderjadeja बहुत ही नज़र रहेगा उसके ऊपर, क्या कर सकते हैं वो वर्ल्ड कप में। इंडिया की बहुत ही एक्सपेक्टेशन है ravinderjadeja के ऊपर, क्योंकि हाल ही में उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंजरी के कारण हिस्सा नहीं लिया, तो उसका असर भारतीय टीम पर ज़रूर पड़ा। तो ravinderjadeja खेलेगा। फिर kuldeepyadav और चाहल, इसके बीच में, इन दोनों के बीच में कोई एक खेलेगा। शायद कुलदीप की जगह पक्की होगी, चाहल के जगह कल बाहर होगा। उसके बाद तीन सीमार होगा, mohammedsiraj, सिराज और umranmalik. umranmalik जो इंडिया का स्पीड स्टार है, तो उसके ऊपर भी अगली जो वर्ल्ड कप होगा फिफ्टी ओवर की, तो उसके ऊपर बहुत ही एक्सपेक्टेशन रहेगा। उसके स्पीड के ऊपर इंडिया बहुत ही डिपेंड करेगा क्या कर सकता है ये यंगस्टर। तो यही होगा इंडिया का प्रेडिक्टेड इलेवन। और उधर ऑस्ट्रेलिया भी उनका जो रेगुलर कैप्टन है पैट कमिंस, वो तो नहीं कैप्टनसी करेगा क्योंकि उसका जो माँ बीमार थे, टेस्ट सीरीज में वो चला गया था। तो कल वो ऑस्ट्रेलिया भी नामेगा स्मिथ की लीडरशिप में, तो उसका इलेवन ऐसा होगा शायद Travis Head, David Warner, Steve Smith, Marnus Labuschagne, Glenn Maxwell, Cameron Green, Mitchell Marsh और मार्नस मार्कस स्टोइनिस के बीच में कोई एक खेलेगा, Alex Carey, Sean Abbott, Adam Zampa और माइकल स्टार्क। तो दोस्तों देखते हैं कल क्या होता है। जुड़े रहिए चैनल के साथ। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.